अब बेटा अगर आपके सामने इस प्रकार का क्वेश्चन आ जाए जिसको हम बहुपद या पॉलिनोमियल का सवाल बोलते हैं, अब इसके अंदर बेटा कोई भी एक नंबर डालकर अगर इस पूरे का आंसर ज़ीरो आ जाए तो वो इस पॉलिनोमियल का ज़ीरो होता है या इस बहुपद का शून्य होता है। लेकिन बेटा एक एक नंबर डाल डाल के, डाल डाल के, डाल डाल के चेक करते रहोगे तो आपकी तो ज़िंदगी बीत जाएगी और एक क्वेश्चन ही हो पाएगा और पेपर में कुछ भी नहीं कर पाओगे, दो नंबर मिलेंगे, शायद ये एक नंबर का भी आता हो। तो बेटा क्या करें इसको सॉल्व करने के लिए? तो बेटा इसका, इसको हल करने के लिए, इसको सॉल्व करने के लिए हम बेटा क्या करते हैं, इस बीच वाले बीच वाले टर्म को, मध्य टर्म को, मध्य पद को, मिडल टर्म को क्या करते हैं, तोड़ देते हैं, काट देते हैं या अलग कर देते हैं। मतलब कि सात को, या कुछ भी हो सकता है इसके साथ में नंबर, अभी तो हमारे पास यही क्वेश्चन है, इसकी बात करते हैं। अगर इस सात को हम इस तरीके से तोड़कर लिखें कि जमा घटा करने पर ये सात ही आए प्लस का, लेकिन अब एक कंडीशन और है इसके अंदर कि वो जब दो नंबर गुणा हो तो एक नंबर आना चाहिए, वो क्या नंबर है वो पता लगाएँगे। शुरुआत कैसे करेंगे, सबसे पहले जो पहला नंबर आपको दिखाई दे रहा है ये एक्स स्क्वायर का गुणांक जो है मल्टीपल ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है, इसकी गुणा सबसे अंतिम पद से कर दो, तो क्या हो गया, दो की गुणा किससे हो गई, क्या उत्तर निकल कर आया, बारह। अब बीच वाला नंबर क्या है आपका, सात। अब बेटा याद रखना हमको कोई ऐसा नंबर, दो नंबर ऐसे ढूँढने हैं जिन्हें जोड़ने घटाने पर तो सात आए, लेकिन अगर उन्हें हम गुणा कर दें तो हमारा बारह आए। बस ऐसे दो नंबर ढूंढ लो, आपका उत्तर खत्म हो जाएगा। एक नंबर क्या पूछ रहे थे, दो दो नंबर निकल कर आएँगे। देखो तो क्या बेटा ये नंबर चार और तीन नहीं हो सकते? अगर मैं चार को तीन से जोड़ूं तो क्या आएगा, सात, और चार को तीन से गुणा करूँ तो क्या आएगा, बारह। बात समझ में आ गई होगी। तो हम इस सात की जगह क्या लिख सकते हैं, देखो क्या लिख सकते हैं। अब जरा ध्यान से देखना, यहीं पर बेटा क्या है, अब कठिन काम आप कर चुके हैं, बस आसान काम करना है। क्या कर सकते हैं, सात को मैं लिख सकता हूँ चार एक्स प्लस तीन एक्स प्लस छह, लिख सकता हूँ ना बेटा इसको ऐसे। सात को मैं चार एक्स प्लस तीन एक्स में चार प्लस तीन कितना होता है, सात एक्स लिख सकता हूँ ना। ठीक है बेटा। अब स, अब अगला स्टेप इसमें क्या करना होता है, जोड़े बनाओ। देखो पहला जोड़ा ये बन गया, दूसरा जोड़ा ये बन गया, पेयर बन गया। अब इस पहले वाले जोड़े के अंदर से बताओ क्या समान है, क्या कॉमन है, इस पहले नंबर और इस वाले नंबर में क्या एक चीज समान है। तो हम कह सकते हो भैया एक तो एक्स समान है, इन दोनों में है एक्स, इसमें एक है, इसमें स्क्वायर है, लेकिन है दोनों में, और एक दो भी समान है क्योंकि दो यहाँ पर है और ये चार है, इसके अंदर से भी दो समान है। क्यों भाई दो चार का गुणनखंड है ना। तो ये आंसर क्या आ गया, टू एक्स। अब क्या बचा आपके पास, उसको ब्रैकेट में लिख लो। जब दो एक्स स्क्वायर में से दो एक्स आपने बाहर ले लिया तो क्या बचा अंदर खाली एक्स, क्योंकि दो आपने बाहर ले लिया और एक्स स्क्वायर में से एक एक्स ले लिया तो एक्स स्क्वायर में से एक एक्स गया तो बचा एक्स प्लस, अब यहाँ पर क्या बचेगा, एक्स का एक बाहर एक्स ले लिया तो कुछ नहीं बचा, अब दो बाहर कॉमन ले लिया चार में से तो क्या बचेगा, खाली दो।
प्लस। अब बेटा बिल्कुल ऐसा ही यहाँ इन इस अगले वाले जोड़े में से ऐसा ही कुछ कॉमन लेना है जिसके चक्कर में बिल्कुल ये बनकर सामने आ जाए ब्रैकेट में। तो बेटा अगर मैं तीन कॉमन ले लूं, हो सकता है ना तीन और तीन दूनी छह होता है, तो देखो अंदर क्या बचेगा, तीन कॉमन ले ले, तीन एक्स में से खाली एक्स बचेगा, प्लस तीन दूनी छह। ये देखो क्या बनकर आ गया, एकदम सेम टू सेम बन के आ गया ना ब्रैकेट में। अगर ये आ गया आपका, समझ लो आपका क्वेश्चन ही खत्म हो गया। अब इस क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। अब जो ये ब्रैकेट वाला है दो बार सेम है, उसको एक बार लिख लो, और जो ये नया बना है ना टू एक्स और एक प्लस थ्री, तो उसको एक साथ लिख लो। ठीक है बेटा। और अब जो ये आ गए इसके गुणनखंड, क्या आ गए बेटा गुणनखंड, फैक्टर्स आ गए, फैक्टर्स क्या आ गए बेटा उस पॉलिनोमियल्स के फैक्टर्स आ गए। ठीक, अब इससे भी आगे बढ़कर आप पूछो कि भाई एग्जैक्ट नंबर बताओ जिस नंबर को उस पॉलिनोमियल में रखने पर, बहुपद में रखने पर सीधा उत्तर आ जाए। तो देखो कुछ मत करो, पहले इस वाले के सामने जीरो रख लो, फिर इस वाले के सामने जीरो रख लो, आपका उत्तर आपके सामने। देखो ये क्या हो गया, प्लस का थ्री उधर जाके माइनस का थ्री, दो यहां गुणा में उधर जाके भाग में, तो तीन बटे दो। पहला तो बेटा आंसर ये आ गया, अगर ये नंबर उसमें रखोगे बहुपद में आपका बिल्कुल जीरो आ जाएगा वो। और अगला नंबर ये है एक्स प्लस टू है, उधर जाके क्या होगा एक्स माइनस टू, दूसरा नंबर ये है। ठीक है, क्रॉस चेक करना है तो देखो माइनस टू रखकर देख लो। देखो बेटा टू एक्स की जगह पे क्या रख लो, माइनस टू, माइनस टू, दो दूनी चार, माइनस माइनस प्लस, सात दूनी चौदह, और ये हो जाएगा माइनस का चौदह, चार दूनी आठ, माइनस चौदह प्लस छः, आठ माइनस चार माइनस छः प्लस छः प्लस माइनस छः क्या गया जीरो, सॉल्व हो गया। तो बेटा यही है तरीका अब गुणनखंड करने की, इससे ज़्यादा आसान विधि आपको मिलेगी नहीं। जितनी बार प्रैक्टिस करोगे उतना ही आसान आपके लिए सवाल होता चला जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, पसंद आया तो लाइक करो और सब्सक्राइब ठोक कर जाना।